नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की अपडेट स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 से जुड़ी है। साथियों, केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के परिणामों की घोषणा की है। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री द्वारा यह घोषणा मध्य प्रदेश के भोपाल में कार्यक्रम के दौरान की गई। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के परिणामों के अनुसार मध्य प्रदेश के इंदौर को 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में शीर्ष स्थान दिया गया है, जबकि उत्तर प्रदेश के आगरा को दूसरा स्थान और महाराष्ट्र के ठाणे को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। साथियों, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण का यह दूसरा संस्करण है। 2022 के सर्वेक्षण में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में उत्तर प्रदेश के तीन शहर, लखनऊ पहले स्थान पर था, प्रयागराज दूसरे स्थान पर और वाराणसी तीसरे स्थान पर था। गौरतलब है कि सर्वेक्षण में राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत 130 शहरों को शामिल किया गया था। आपको बताते चलें कि राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत इन शहरों द्वारा प्रस्तुत स्व मूल्यांकन के आधार पर केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा परिणाम घोषित किए गए थे। शहरों का मूल्यांकन आठ प्रमुख बिंदुओं पर किया गया था। इसमें नगर पालिका द्वारा बायोमास और ठोस अपशिष्ट जलाने पर नियंत्रण, सड़क निर्माण और कचरे से उत्पन्न धूल की रोकथाम, वाहनों और औद्योगिक इकाइयों द्वारा उत्पन्न उत्सर्जन को कम करना, पीएम टेन के स्तर में सुधार के साथ ही सार्वजनिक जागरूकता को बढ़ाना शामिल था। बता दें कि इन शहरों को वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर जनसंख्या के आधार पर तीन श्रेणियों 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहर, तीन से 10 लाख के बीच की आबादी वाले शहर और तीन लाख से कम आबादी वाले शहरों में वर्गीकृत किया गया था। तीन से दस लाख जनसंख्या वाली श्रेणी में महाराष्ट्र के अमरावती और तीन लाख से कम आबादी वाले शहरों में हिमाचल प्रदेश के शहर परवाणु और काला अंब को प्रथम स्थान दिया गया है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.